तो इस सूरत में पूरी की पूरी string हमें बेल जाती है, यानि यू लिखना या सिर्फ string का नाउम लिखना एक ही बात है, तो अगर हम start location और end location दोनों ही specify नहीं करते, तो पूरी की पूरी string हमें return कर देता है, यह ऐसे ही है कि जैसे हम string के अंदर slicing करें ही ना, बल्के string को नाउम लिखके पूरी की पूरी को ऐसे ही access कर लें, okay, now we have a little check to see what we have learned, write python code that prints out Udacity, that's with a capital U, बाकी character is small है, d, a, c, i, t, but the first character is capital, given the definition, s is equal to audacity, so, let me just copy it from here, first करें, मेरे पास एक string है, और मैंने इस string को इस्तमाल करते हुए, udacity print करना है, जिसमें U capital हो, तो मुझे इस string को इस्तमाल करना है, वैसे तो आप यह भी कह सकते हैं, जी चलाए, udacity print करना है, तो आप यह लिख लें, print, यह लिखे, udacity print कोजए गा, यह लिख लें, इस string, is, we need to use this string, s. to print 3, हमें इस में से, जो मतलब के character है, इस string के वो हमें यहां से लेने हैं, बाकी कुछ हमें, tweaking खुद करनी है, so what we do is, अब अगर हम देखें हमें फ्रेंट करना है Udacity, लेकिन इसमें U हमें capital चाहिए, इसके D, A, C, I, T, Y यह characters यहां पर दस्तियाब हैं, यह हमें चाहिए, लेकिन यह वाले characters हमें A और U नहीं चाहिए, और इसके शुरू में हमें capital U खुद add करना है, so हम क्या कर सकते हैं, हम करते हैं print, U चुके हमें अलग से चाहिए, वह उस string में available नहीं है, U plus S, अब S के अंदर से हमें एक slice लेना है, तो हमें start location क्या बतानी है, क्योंकि हमें D, A, C, I, T, Y चाहिए, तो start location हमारी क्या होगी, जहाँ, it will be two, zero, one, two, उसके बाद column डालिए, separator के तौर पे, और end location क्या होगी हमारी, क्योंकि हमें आखर तक string चाहिए, तो हम कह सकते हैं, two, three, four, five, six, seven, और क्योंकि हमें seven तक चाहिए, तो हम लिखेंगे eight, क्योंकि eight लिखेंगे, तो eight से एक करेक्टर पहले तक की string को हम access कर सकेंगे, so if we print this, we get what we desire, Udacity, आप यह भी कर सकते हैं, क्योंकि आपको string आखर तक पूरी ही चाहिए, तो आप end location specify ही ना करें, उस सूरत में भी हमें यह string पूरी की पूरी मिल जाएगी, what we desire, right, I hope you got this point, Then there is another quiz to check what we have learned, for any string, suppose हमारे पास कोई string s है, और उसके आगे उसकी कोई भी value है, this simply means any symbolic value, it can have any value, जैसे हमने पहले भी example देखी, which of these is always equivalent to s, तो हमारे पास कुछ options दी गई हैं, और हमसे पूछा गया है, कि इन में से कौन-कौन सी options हैं, जो original string के बराबर होगी, अब s में कोई भी value हो सकती है, right, first करें हम again, हम s की value एक example value ले देते हैं, इस case में हमारे पास s की value audacity है, first करें हम इसी value रहने देते हैं, right, हम s को print करके देख लेते हैं, s is audacity, a, u, d, a, c, i, d, y, अगर हम ये लिखें, तो क्या ये हमारी original string के equivalent होगा, like, अगर हम यू लिखें, अब हमने क्या लिखा है, string का नाम लिखा, उसके आगे, indexing ये slicing के लिए हमने square brackets डाली, और square brackets में हमने start location नहीं बताई, colon डाल दिया, और end location भी नहीं बताई, तो क्या ये s के बराबर होगा, I guess you would have guessed it, yes, it will be equivalent to s, it will be equivalent to the original string, why, because, मैं आपको मिसाल में पहले यहाँ पर बताया भी, कि अगर आप start location और end location specify नहीं करते तो ये ऐसे ही है, कि आप string को directly लिख लें, वो पूरी की पूरी string आपके पास, वैसे की वैसे available हो जाएगी, okay, दूसरा case है, कि आप लिखे s, plus, यानि concatenate कर रहे हैं, आप original string लें, और उसके अंदर concatenate करें, अब original string तो original string के बराबर ही होगी, अब हमें देखना ये कि concatenate हम क्या कर रहे हैं, क्या इससे फरक पढ़ेगा string के ओपर, concatenate करें, s of 0, 0 हमने start location बता दी, और उसके बाद हमने colon डाल के end location बताई है, which is minus 1 plus 1, minus 1 और plus 1 क्या होगा, that will be 0, minus 1 और plus 1 0 ही होते हैं, इसका मतलब क्या हुआ कि आप original string के अंदर string का एक slice concatenate कर रहे हैं, जिसकी start location 0 है, और end location भी 0 है, आप जानते हैं कि string हमेशा अपनी end location से एक पहले तक का character लेती है, तो अब अगर आप start location और end location सेम रखेंगे, तो इसका मतलब है कि string खाली होगी, तो इस सूरत में आप original string के अंदर खाली string concatenate कर रहे हैं, इसका मतलब है कि string की original हालत के अपर कोई फरक नहीं पड़ेगा, इसको भी हम चेक करके देख लेते हैं, s plus s of 0 and then minus 1 plus 1, right, so this is the same string, audacity is written, इसको हम अगर यू लिखते हैं, तो this is also the same, minus 1 plus 1 is 0, so if we directly write 0, this is also going to give us the same string. उसके बाद आप से पूचा गया है कि क्या अगर हम यू लिखें, तो ये equivalent होगा original string के, यानि s of start location बता दी, आपने 0, colon डाला और end location नहीं बताई. तो इस सूरत में क्या ये string original string के equivalent होगी? मेरा खाल है आपने इसको भी ठीक guess कर लिया होगा, कि ये string भी original string के equivalent होगी, क्योंकि आपने start location 0 बताई, तो वो 0 से इसको read करना शुरू कर देगा, और end location चूँके आपने specify नहीं की, तो मैंने आपको बताया था कि जब आप end location specify नहीं करते, तो उस सूरत में, वो string के, string के आखर तक पूरी string को read कर लेता है, so this is also going to give us the same string audacity, right? Okay, next is s, now you have not specified the start location, however you have specified the end location, अब end location अपने positive index की बजाए, negative index से specify की है, और हम जानते हैं कि minus 1 आखरी character को represent करता है, तो इसका मतलब भी ये बनता है, कि हम start location specified नहीं करें, तो हम string को पहली location से read करना शुरू करेंगे, और minus 1 यानि के आखरी character तक read करेंगे, right? So apparently, ये case भी original string के बराबर या equivalent हमें नदर आता है, लेकिन इसको हम execute कर के देखते हैं, there is a little tweak that you will see here, start location is not specified, and end location is. अब इस case में अगर आप देखें, तो आपके पास original string में से एक character काम आया, जो आखरी character है, वो truncate होगिया, वो नहीं आया इसके अंदर. Now, you can try and guess कि वो character क्यों नहीं आया, वो इसलिए नहीं आया, कि जो हम end location specify करते हैं, string उस end location से हमेशा एक character पहले तक के characters को access करती है, तो यहाँ क्योंकि हमने यह character location specify की हुई है, तो हम इस character को access नहीं कर पाएंगे, बलकि इस से एक पहले के character तक हम string को access कर पाएंगे, so we have access the whole string, leaving out the last character, so यह case, original string के equivalent नहीं बनता, राइट, it just drops the last character, okay, then the last question is that, is s of, we have not specified the start location, यानि start location से लेके third character तक, और फिर हम उसमें concatenate कर दें, third character से लेके आखरी character तक, तो क्या यह string, original string के equivalent होगी, इसे भी आप guess कर सकते हैं, अब apparently अगर आप देखें, तो आप यह कह रहे हैं, कि आप string का 0, 1, 2, इन locations को यहाँ access कर लें, 0, 1, and 2, और उसके बाद, 3 से onwards आखर तक string को यहाँ access कर लें, apparently यह string भी, original string के equivalent होनी चाहिए, हम इसको भी लिखके देख लेते हैं, s of, no start location, and up to 3, and then s of, 3, and then no end location, तो यह भी हमें original string return कर देती है, अब इसमें एक केस ही है, मिसाल के तौर पे फर्स करें, हमारी string में एक ही character है, a, right, अब अगर हम यू लिखें, तो क्या आएगा, you see, it still gives you a, right, so इस केस में भी, हमें original string return हो गई है, अब हुआ क्या, जब हम सादा indexing की बात कर रहे थे, अब आप यहां यहां देखें, मैं मिसाल के तौर पे, अगर वैसे s at 3 लिखने की कोशिश करूँ, तो मुझे मिलता है error, string index out of range, तो जो single index जब हम लिखते हैं, यहां पे देखें, हम range नहीं दे रहे हैं, बलके सिर्फ एक single index को एक्सिस करने की कोशिश कर रहे हैं, तो जब भी हम single index लिखते हैं, अगर वो index valid नहीं है, string के अंदर वो length, वो character, वो range एक्जिस्ट नहीं करती, वो index एक्जिस्ट नहीं करता, तो हमें यह error मिलता है, that string index is out of range, हाइवर, जब हम range specify करते हैं, columns के जरीए start location and location, ना भी बताएं लेकिन colon का इस्तमाल करें, इसका मतलब हम range की बात कर रहे हैं, तो उस सूरत में अगर हम out of range भी कोई index बता देंगे, तो error नहीं मिलेगा, अगर वो index exist नहीं करते होंगे, वो range exist नहीं करते होंगे, तो हमें simply empty string return हो जाएगी, मिसाल के तोर पे, यहां हमारे पास S में एक ही character है A, और मैं लिख देता हूँ S of 12 to 13, I get an empty string, तो 12 भी उसमें exist नहीं करता, 13 भी उसमें exist नहीं करता, लेकिन index के case में, सादा index जब हम लिखते हैं, तो we do receive an error of the validity of index, if it is not a valid index, we do receive an error, however in case of specifying a range, अगर वो range एक्जिस्ट नहीं करती, तो उस सूरत में हमें empty string मिल जाती है, error नहीं मिलता,